दोस्तों नमस्कार, मेरी फुलवारी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अब लगभग सितंबर का दूसरा हफ्ता बीतने वाला है। अब यही सही समय है कि हम लोग अपने विंटर गार्डन के लिए तैयारियाँ शुरू कर दें। मैंने भी अपने सर्दियों के garden को तैयार करने की शुरुआत कर दी है और इस समय अगर हम अच्छे से तैयारी कर लेंगे तो आने वाली सर्दियों में हमारा garden फिर फूलों से भर जाएगा। बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हमें इस समय कर लेने चाहिए। अभी अभी बारिश का मौसम समाप्त हुआ है और हम देखते हैं कि हमारे garden के जो पेड़ हैं वो बरसात की वजह से बहुत ज़्यादा लंबे हो जाते हैं, झाड़ी नुमा हो जाते हैं। तो इस समय उसकी काट छाट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो मैंने भी अपने पेड़ों की जो बहुत फैल रहे थे इधर उधर, उसको मैंने छटाई कर दी है और ये छटाई करने का बहुत ही सही समय है। देखिए, ये मेरा टिकोमा का प्लांट है। अभी थोड़े दिन पहले ही मैंने इसका वीडियो बनाकर शेयर किया था। इसमें बहुत फूल आ रहे थे, लेकिन इसके कई डालें बहुत लंबी लंबी हो गई थी और नीचे की ओर लटकने लगी थी, जो अच्छी नहीं लग रही थी। मैंने इसकी जो है हार्ड पूनिंग कर दी। देखिए, सारी डालें मैंने इसकी छटाई कर दी है और थोड़े दिन में इसमें फिर से नई कल्ले निकल आएँगे और ये फिर अपनी पुराना ही शेप ले लेगा और फिर से इसमें नई फ्लावरिंग आएगी। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम इस समय अपने पौधों में कटाई छटाई शुरू कर दें। अगर अभी नहीं किया है तो आप भी इस काम को शुरू करिए। ये मेरा गुड़हल का पेड़ है, इसकी मैंने थोड़े दिन पहले ही, एक हफ्ता हो गया होगा, मैंने इसकी छटाई की थी, लेकिन कुछ ब्रांचें मैंने इसमें छोड़ दी है क्योंकि उसमें कलियां आ रही थी और उससे मुझे काटने का मन नहीं हुआ। तो जैसे ही ये फ्लावरिंग कंप्लीट हो जाएगी, मैं इन लंबी लंबी, देखिए कितनी लंबी डालें हो गई हैं और पत्तियां भी थोड़ी मुझे लग रहा है कि इसमें कुछ रोग लगा है, तो मैं ऐसा करूंगी कि इसको नीचे से ही प्रून कर दूंगी, फिर इसमें नई पत्तियां आ जाएंगी। आगे और मैं आपको दिखाती हूँ। मेरे ये गुड़हल का पौधा है, ये दो पौधे मेरे गुड़हल के हैं जो डबल पेटल के हैं और बहुत सुंदर इसमें फूल लगता है, पिंक कलर का फूल होता है। मैंने इसकी भी देखिए छटाई कर दी है, बहुत ज़्यादा डाले मैंने आधी आधी लगभग काट दी है। और इसमें क्योंकि एक हफ्ता पहले मैंने कटाई की थी तो देखिए इसमें नई नई ग्रोथ भी आ गई है, नई शूट्स मुझे दिख रही हैं कि चारों तरफ देखिए ये निकलना शुरू हो गई है और थोड़े दिन के बाद ये पौधा फिर से अपने आप में सही हो जाएगा और फिर से इसमें कलियां लगनी शुरू हो जाएंगी। मेरे पौधे बहुत घने घने छत पे रखे थे क्योंकि मैं टेरेस में gardening करती हूँ, तो मैंने इसको बरसात से बचाने के लिए छत को कि कहीं पानी अधिक जमा ना हो जाए तो मैंने इसके दो लाइनें बना दी थी पौधों की दूर दूर सारे पौधे रख दिए थे ताकि अगर पानी जमा हो तो उसको साफ करने में कोई दिक्कत ना हो। लेकिन अब सितंबर लगभग आधा हो गया है तो अब ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं लगती है, तो मैंने फिर उन पौधों को उसी तरह से पुरानी तरह से ही अरेंज करना शुरू कर दिया है। अभी देखिए मैंने कुछ तो रख दिए हैं और कुछ अभी ये देखिए दूसरी लाइन में ही पौधे रखे हुए हैं। इससे थोड़ी छत में भी कम हो रही थी, स्पेस थोड़ा कम हो रहा था, अब मैं इन्हें भी उन्हीं के साथ शिफ्ट कर दूंगी। दूसरा काम ये है कि मैंने जून से ही लगभग गर्मी, क्योंकि जून में बहुत गर्मी हो रही थी, तो मैंने अपने पौधों को फर्टिलाइज़ नहीं किया है, कोई फर्टिलाइज़र नहीं डाला है। उसके बाद बारिश का मौसम आ गया तो चार महीने से ऊपर हो गए हैं, मैंने अपने पौधों में कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं डाला है। और बरसात में मुझे लगता है कोई भी डालता नहीं है, क्योंकि फर्टिलाइज़र अगर डालते हैं तो वो पानी के साथ बरसात में बह जाता है। तो अब वो सही समय आ गया है कि हम अपने सभी गमलों को फर्टिलाइज़ कर दें, उसमें खाद दे दें। और सितंबर के महीने में मैं अपने सभी पौधों को खाद दे देती हूँ। और क्योंकि पौधे बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो मैं इस काम को धीरे-धीरे करूँगी और हफ्ता दस दिन में मैं अपने सारे पौधों को खाद दे दूँगी, क्योंकि अगर अब इसको खाद नहीं दिया जाएगा तो जाड़े में ये पौधे अच्छे से खिलेंगे नहीं और इन ये स्वस्थ भी नहीं रहेंगे। तो धीरे-धीरे छोटा बड़ा जैसा भी गमला है उसको उसी हिसाब से खाद देने की इस समय ज़रूरत है। तो ये भी एक इस समय का ज़रूरी काम है जो मुझे करना है और धीरे-धीरे मैं थोड़े-थोड़े गमलों को लूँगी और साथ में ये काम करना शुरू कर दूँगी। दोस्तों, सर्दियों के लिए हमें बहुत सारे गमलों की ज़रूरत होती है, इसलिए इस समय हमें जो पौधे खराब हो रहे हैं या सर्दी आने के कारण अब उनका टाइम पूरा हो रहा है, हमें उन गमलों को खाली कर लेना होगा। देखिए, मैंने भी कल बहुत सारे गमलों को खाली किया है। इसमें पोर्चुला का प्लांट लगा हुआ था और भी एक दो प्लांट थे जो खराब हो रहे थे, खराब कंडीशन में थे, वो सारे पॉट मैंने खाली कर लिए हैं। लेकिन इन पॉट्स में हम सीधे पौधे नहीं लगा सकते, क्योंकि अगर ऐसे ही जाड़े के पौधे लगा देंगे तो ये पौधे बिल्कुल नहीं चलेंगे, क्योंकि इसकी मिट्टी में फर्टिलाइज़र अब नहीं बचा है, बरसात के कारण इसमें बह गया है और चार पाँच महीने से इसमें कोई खाद नहीं पड़ी है। तो हमें इस मिट्टी को रिचार्ज करना होगा। तो मैं इसके लिए जब मैं ये काम करूँगी तो अलग से वीडियो इसका शेयर करूँगी। अब मैं इसकी सारी मिट्टी निकालूंगी, सुखाऊंगी, फिर इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करूँगी और फिर से इन गमलों को भरूंगी। तब जाड़े के अगर पौधे हम लोग लगाएंगे तो फिर वो बहुत अच्छे से चलेंगे और फ्लावरिंग भी करेंगे। मैंने जो पौधे हटाए हैं उसको मैंने फेंका नहीं है। देखिए, ये सब मैंने इकट्ठा करके रखा है। ये दोनों जगह और इसको समय मिलते ही मैं इसकी जो बड़ी बड़ी मोटी मोटी डंडियाँ हैं उसको मैं हटा दूँगी, लेकिन जितनी पत्तियाँ हैं सूखी हुई उनको थोड़ा सा धूप में और सुखा दूँगी। उसके बाद इस गमले की मिट्टी बनाने में ही मैं इसका प्रयोग करूँगी, ताकि इसमें जो है थोड़ा सा पोरसपन आ जाएगा तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा। इस तरह दोस्तों मैंने अपने विंटर garden की तो तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। आप भी अपने विंटर garden को तैयार करने में लग जाइए, ताकि आने वाले समय में हमारा garden बहुत अच्छा हो जाए। अब मैं इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करती हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। अब अगले वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।